क्या आप चाहते हैं कि pawan singh लड़े आरा से?
पार्टी का काम है ना।
जी।
अब हम कह देंगे कि pawan singh को टिकट मिलेगा, ये उनका ऊपर है। पार्टी टिकट देगी, वो टिकट एक्सेप्ट करते हैं नहीं करते हैं,
सीट देती है आरा से लड़ने के लिए, तो क्या आप सपोर्ट करेंगे उनको?
ये तो
नहीं, आपका राय क्या है? क्या आप चाहते हैं कि pawan singh जी राजनीतिक में आए? pawan singh जी को टिकट मिलने वाला है, बीजेपी आरा से टिकट देगी, तो इस टिकट में क्या आपका सपोर्ट रहेगा?
नहीं नहीं, टिकट तो पार्टी का काम है ना।
जी।
अब हम कह देंगे कि pawan singh को टिकट मिलेगा, आप बोल दीजिए कि नहीं मिलेगा, तो हम टिकट देने वाले और लेने वाले कौन होते हैं?
जब अगर बीजेपी टिकट देती है, सीट देती है आरा से लड़ने के लिए, तो क्या आप सपोर्ट करेंगे उनका?
पार्टी सब टिकट देंगे तो क्यों नहीं करेंगे सपोर्ट? हम उनके साथ रहते हैं, उनके साथ काम करते हैं, उनके साथ मेरा नाम जुड़ा हुआ है, तो हम सपोर्ट तो करना ही है,
pawan singh को सपोर्ट करेंगे?
क्यों नहीं करेंगे?
क्या आप चाहते हैं कि pawan singh लड़े आरा से?
ये उनका ऊपर है। पार्टी टिकट देगी, वो टिकट एक्सेप्ट करते हैं नहीं करते हैं, ये तो
नहीं, आपका राय क्या है? क्या आप चाहते हैं कि pawan singh जी राजनीतिक में आए?
राजनीतिक उनका
नेता से अभिनेता, अभिनेता से नेता बने?
बहु, बहुत सारे लोग नेता सब नेता हो गए। मनोज तिवारी जी पहले अभिनेता थे, उसके बाद नेता हो गए।
रवि किशन जी हो गए, निरहुआ हो गए,
रवि किशन जी हुए, निरहू जी हुए, तो इनको भी टिकट मिलेगा अगर एक्सेप्ट करते हैं कि
मतलब आप चाहते हैं कि अभिनेता से नेता बने pawan singh?
हम तो हमेशा चाहेंगे कि एक न एक सीढ़ी इनका आगे बढ़ता जाए, आगे बढ़ें।
देखिए, तो पवन, pawan singh नेता बने, ये, अ, उनके साथी सहयोगी भी चाहते हैं। और, अ, हम लोग वहां पर आरा में पब्लिक ओपिनियन किया था, तो प-, आरा की पब्लिक भी चाहती है कि pawan singh राजनीतिक में अपना एंट्री लगाए। तीन सांसद हो गए हैं, चौथा सांसद pawan singh की बारी है। अब बाबा की कॉमेडी की बात करते हैं हम। बाबा, पहला कॉमेडी वो कौन सा है जो सबसे ज्यादा तेजी से वायरल हुआ था?
कॉमेडी का शुरुआत मेरा पहला एक पवन जी का गाना आया, आया हुआ था, मुखिया जी मन होखे तो बोली, एक एल्बम था, उसको हम लोग दिल्ली में रिकॉर्ड किए थे और एल्बम वो सुपर डुपर हिट एल्बम था।
हाँ, एक एल्बम था। हाँ,
उसी में हम दो चार डायलॉग बोले थे और पब्लिक और भोजपुरी समाज ने उसको पसंद किया और वहीं से मेरा शुरुआत है।
तो उसमें क्या एक दो डायलॉग बाबा थोड़ा पब्लिक के लिए भी हो जाए
उसमें ए, गाना था पवन जी का कि मुखिया जी मन होखे तो बोले, यही लाइन था। उसमें एक डायलॉग हम बोले थे उसमें कि बोली बोली ये मुखिया जी खाइब की आचाई।
ना। ये अंदाज में आप नहीं बोले, हम भी सुने हैं। आप जो इस अंदाज में बोले उस अंदाज में बोलिए, क्योंकि पब्लिक वो सुनना चाहेंगे।
अरे तो वो तो मंच है, न्यूज चैनल है,
हाँ देखिए, देखिए, तो यहाँ भी लोग देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कॉमेडी चलता है, एंटरटेनमेंट है बाबा।
ठीक है चलता है, लेकिन वहाँ मन बनता है ना, वहाँ गाना बजाना चलता है।
एक बार थोड़ा सा कोशिश तो करिए, थोड़ा सा उस फ्लेवर में दे दीजिए, पब्लिक यही चाहती है।
अरे बोली बोली ये मुखिया जी खाइब की अचाइब, उसमें और बोला बोला ये कबूतर नीचे चढ़बो के ऊपर, बोला बोला ये जहाज बुकिंग काल होई कि आज, मैयो के मैयो, बोला बोला ये रानी डीजल पियबो की पानी, इतना ही था उसमें।
और, और दूसरा क्या था लाइन? अच्छा, अच्छा, एक, एक और, वो तो हो गया एल्बम की बात, केसट में आप जो बोले थे। एक पंडित जी, तोतलाहा पंडित जी का पंच लाइन आप बोलते हैं, थोड़ा उसको पब्लिक के सामने रख दीजिए।
तुतलाहा पंडित जी के बाद में हम बोलते हैं, कहीं कहीं न्यूज़ चैनल पे इंटरव्यू हम दिए हैं, तो कुछ पब्लिक भोजपुरी हमारे समाज के जो भाई लोग हैं, इसको समझ नहीं पाते हैं कि मेरा फीलिंग्स क्या है, हम कहना क्या चाहते हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। आप तो एंटरटेन करना चाहते हैं, तो उतना एक पंडित जी हैं।
तो कहीं कहीं हम हम तो comments देखे नहीं, पढ़े नहीं हैं, लेकिन हमको किसी पब्लिक से और भाई लोग से सुनने को मिलता है कि कुछ कुछ लोग कमेंट में लिखते हैं कि जो मंत्र बाबा बोलते हैं, मंत्र का तौहीन ही होता है, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। लेकिन उनको बढ़िया से समझना चाहिए कि हम तौहीनी मंत्र का नहीं, मंत्र तो हम सही बोलते हैं, मंत्र जो है हम सही बोलते हैं, जो जो है मंत्र वही बोलते हैं, लेकिन एक जनरल आदमी उस मंत्र को कैसे बोलता है और जिसको मुंह में, नाक में, जीभ में, ओठ में दिक्कत है, वही मंत्र को वो कैसे बोलता है, हम उस चीज़ को परोसते हैं।
हाँ। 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 वो आप ये चीज दिखाना है कि एक जनरल आदमी जो अच्छे तरह से अच्छे ढंग से है वो किस तरह से बोलेगा, और जो तोतला हो, जैसे जीभ किसी का फंस कट सटा हुआ हो,
ये नहीं, हाँ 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 हाँ, वो भी वो भी अपने से सही बोल रहा है, लेकिन बोल नहीं पाता है।
उसका भाव आप प्रकट कर रहे हैं,
हाँ, भाव प्रकट करते हैं, लेकिन लोग कहीं कहीं कमेंट, हाँ कि हाँ,
कंट्रोवर्सी कर, देखिए कंट्रोवर्सी तो हर लोग उंगली करने की आदत है।
लेकिन हम सही हैं कि गलत हैं हम जानते हैं कि हम क्या बोलते हैं। मेरा भाव भावनाओं को समझना चाहिए, हम भावना में लेकर हमेशा हम कई चैनल पर बोल चुके हैं कि ये सब कमेंट नहीं करना चाहिए। हम अपना भावना बोलते हैं कि पंडित जी, और पंडित जी हम अपने से बना के नहीं बोलते हैं, हमारे खुद गांव में वो पंडित जी हैं,
अच्छा, आप हकीकत चीज बताते हैं।
हकीकत हम बोलते हैं। हम लोग शुरू शुरू में जब नाटक ड्रामा में बच्चे थे तो कहीं कहीं स्टेज पर बोलते थे तो पहले ही माइक में बोल के हाथ जोड़ लेते थे कि पंडित जी अगर कहीं भी आप होंगे तो क्षमा कीजिएगा, पब्लिक को हंसाने के लिए आप बोल रहे हैं।
हाँ। अच्छा अच्छा, मतलब वो पंडित जी, पंडित जी चिढ़े नहीं।
और हाँ, और पंडित जी बहुत गाली उली भी देते थे हमको सुनने के बाद। बाद में वो जान गए कि मेरा ही बोली बोल करके मैंने बहुत आगे बढ़ रहा है लड़का, तो वो भी अब खुश रहते हैं, मिलते हैं तो बहुत खुश रहते हैं वो।
हाँ, अब आप तो स्टार हो गया ना, अब तो आपसे मिलने के लिए वो तरसते होंगे।
हाँ, उनका, हाँ, हम लोग का पुरोहित है, उनका प्रभु दत्त तिवारी नाम है।
<laughs>
तो वो हम लोग का पुरोहित है, तो हम लोग के घर में आते हैं पूजा वूजा कराने के लिए, तो देखते देखते शुरू से मेरा कलाकारी दिमाग है, तो देख देख देखते सुनते सुनते हम उनका कॉपी करने लगे, अकेला में रियाज करने
तो दो, दो चीज देखिए, दो चीज आप बोलिए, एक कर्पूर गरम भी बोलते हैं और एक वो मंत्र लोटा वाला, ये दोनों थोड़ा पब्लिक को बताइए कैसे कैसे बोलते हैं वो।
हम्म, हाँ, हाँ। सावन का महीना था, दक्षिण भारत के पंडित जी आए थे बनारस विश्वनाथ जी का दर्शन करने। तो अधिकांशतः साधु महात्मा लोग जो पौराणिक विचार के होते हैं, कुआं शुद्ध माना जाता है। आज भी हम लोग के यहाँ जब छठ व्रत होता है, कुएं के पानी यूज होता है।
हाँ, कुआं पर लोग करते हैं, हाँ पानी, हाँ।
तो लोटा में रस्सी और बाल्टी बांध कर हम लोग पानी भरते, हम लोग भी देखे हैं, भरे भी हैं बचपन में। तो लोटा में रस्सी बांध करके कुआं से पानी भर रहे थे, उसी टाइम में उनका लोटा रस्सी खड़क करके गिर गया कुआं में।
हाँ।
तो हाला लगे करने, कुछ लोग जुटे, तो अपने भाषा में पंडित जी बनारस के लोग से क्या कह रहे हैं कि कष्टिका के कुष्टिका में लुष्टिका गिरिष्टिका, कष्टिका के कुष्टिका में लुष्टिका गिरिष्टिका, आ कौन है धर्मिष्टिका जो काष्टिका के कुष्टिका से लुष्टिका निकाष्टिका। यह बात किसी को समझ में नहीं आ रहा कि पंडित जी क्या बोल रहे हैं। कुछ विद्वान लोग जुटे, उसका हिंदी में अनुवाद किया गया कि कष्टिका के कुष्टिका में लुष्टिका गिरिष्टिका, काशी के कुएं में मेरा लोटा गिर गया है, कौन है धर्मिष्टिका जो काशिका के कुष्टिका से लुष्टिका निकाष्टिका। यहाँ कौन सा ऐसा धर्मात्मा है जो मेरे काशी के कुएं से मेरा लोटा को निकालेंगे।
हाँ, संस्कृत भाषा में अपना वो चीज मंत्र, मंत्र के द्वारा उन्होंने बोला था।
हाँ हाँ, तो वही हमारे गांव के जो पंडित जी हैं प्रभुदत्त तिवारी जी, तो हम लोग के यहाँ बचपन में, अच्छा अभी भी आते हैं, तो कोई फंक्शन हुआ, पूजा पाठ हुआ, तो उनका मंत्र हम सुनते सुनते हम धीरे से उसको कॉपी करने का तैयारी में लगे, रियाज करने लगे, धीरे धीरे बोलने लगे।
और एक कर्पूर गौरव वाला जो बोलते हैं,
तो वही जब पंडित जी लोग दस बीस पंडित जी लोग जुटते हैं और उसी में वो पंडित जी जुटते हैं, तो वो अपने भाषा में मंत्र कैसे बोलते हैं। ई अणमूण औणम अनुनामताणम संसार साणम हुनहाणम नाम संतम हृदयाणमिन्ने ममम भवानी संतम नमामि मंगलम भगवान विष्णु मंगलम उन्वध्वज मंगलम उननि मंगलाय नमो।
<laughs> तो ये देखिए, ये मंत्र था, ये पंडित जी जो तोतला पंडित जी, देखिए उनका भाव प्रकट किए हैं बाबा, किसी के दिल को ठेस पहुंचाने के लिए नहीं बोल रहे हैं, ये एक कॉमेडी है और एक भाव प्रकट कर रहे हैं जो इनके गांव के बाबा हैं।
और और बहुत दिनों के रियाज करने के बाद यही आप समझिए कि एक जो लीगल आदमी है, अपंग है मुंह से जीभ से, वो एक बोलता है, एक जनरल आदमी उसी चीज़ को बोलेगा तो कितना इसमें मेहनत लगा होगा इसको कॉपी करने में, तैयारी करने में।
ये चीज निकला है जी। साधारण एक चीज है, एक कठिन चीज आसान नहीं है बोलना।
हाँ हाँ।